कभी आपने Mahatma Gandhi जी की तस्वीरों को गौर से देखा है? ज़्यादातर तस्वीरों में गांधी जी के करीब काफ़ी लोगों की भीड़ दिखाई देती है। इस भीड़ में कुछ नाम ऐसे लोगों के रहे हैं जिन्हें हम सब जानते हैं, मसलन नेहरू जी, सरदार पटेल जी या Kasturba गांधी हो या जिन्ना। नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं Rang De Basanti, मैं हूं राजीव चौधरी। बेशक गांधी जी के करीब अनेकों लोगों की भीड़ रही, लेकिन इस भीड़ में कुछ नाम ऐसे भी रहे जिनके बारे में शायद कम ही लोग जानते हैं। इन बहुत सारे नामों में एक नाम था Sarla Devi Chaudhrani. उच्च शिक्षित, बेहद सोमसी नजर आने वाली Sarla Devi प्रसिद्ध कवि Rabindranath Tagore जी की भतीजी थी। बहुत कम लोगों को पता है कि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखे गए गीत Vandematram की पहली दो पंक्तियों की धुन Rabindranath Tagore जी ने बनाई थी और शेष संगीत उनकी भतीजी Sarla Devi Chaudhrani ने न सिर्फ तैयार किया था बल्कि इसे गाया भी था। इस गीत को गाकर ही Sarla Devi ने भारतीय राजनीति में प्रवेश किया था और 24 अक्टूबर 1901 को कलकत्ता में कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रदर्शनी में विभिन्न प्रांतों से आई लड़कियों के साथ उठो ओ भारती लक्ष्मी समूह गान का नेतृत्व भी किया था। गांधी जी Sarla Devi के गाए गीत से इतने खुश हुए कि कुछ दिन बाद जब वे लाहौर पहुंचे तो सरला के घर पर ही रुके। उन दिनों Sarla Devi के पति रामभुज दत्त चौधरी स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ते हुए जेल में थे, तो दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब आ गए थे। इस करीबी को समझने का एक अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि गांधी जी सरला को अपनी आध्यात्मिक पत्नी तक बताने लगे थे। बाद के दिनों में गांधी जी ने यह भी माना कि इस रिश्ते की वजह से सरला की शादी टूटते टूटते बची थी। हालांकि गांधी जी और सरला ने खादी के प्रचार के लिए भारत का दौरा किया। दोनों के रिश्ते की खबर गांधी के करीबियों को भी रही। ज़्यादा शोर जब मचने लगा तो गांधी जी ने जल्द ही सरला से दूरी बना ली। असल में गांधी जी के जीवन के अनेकों किस्सों से भरी एक पुस्तक Gandhi Naked Ambition पिछले दिनों प्रकाशित हुई थी। इस पुस्तक को ब्रिटेन के इतिहासकार जेड एडम्स सेडस ने ये बताते हुए जारी किया था कि ये पुस्तक गांधी जी के निजी जीवन पर लिखी गई किताब है। किताब में भारत के राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi के निजी जीवन के बारे में काफ़ी कुछ लिखा गया है। इसमें ऐसी बातें भी है जिन पर विवाद हो सकता है, लेकिन लेखक का दावा है कि उन्होंने बापू के सैकड़ों खतों की छानबीन के बाद इस किताब को लिखा है। किताब में कहा गया है कि बुढ़ापे के दिनों में बापू कई जवान महिलाओं के साथ नहाते थे, निर्वस्त्र होकर मालिश करवाते थे। लेखक का यह भी दावा है कि अपनी शिष्याओं के साथ सोते थे। हालांकि ऐसे सबूत नहीं मिले जिनके आधार पर यह कहा जाए कि उन महिलाओं के साथ गांधी जी के निजी संबंध थे।
लेखक का दावा है कि गांधी जी के इस व्यवहार को जवाहरलाल नेहरू असामान्य व्यवहार मानते थे, इसी कारण उनसे दिन पर दिन दूरी बना रहे थे। बहुत से लोगों का कहना है कि गांधी जी के मन में Kasturba के प्रति कोई लगाव नहीं था। इसका एक कारण ये था कि तीन बच्चों की अशिक्षित माँ थी। इसी के चलते जब गांधी दक्षिण अफ्रीका पहुँचे तो अपने पेशे के कारण वे कई शिक्षित और शालीन महिलाओं के संपर्क में आए। उन्हें इन महिलाओं के साथ अच्छा लगने लगा और इससे एक बौद्धिक आनंद भी गांधी जी लेने लगे। ये आनंद उन्हें Kasturba से नहीं मिलता था। इस दौरान कम से कम एक दर्जन महिलाएं उनके निकट संपर्क में आई और इनमें से छह महिलाएं ऐसी थी जिनकी जीवन शैली पश्चिमी सभ्यता के बेहद करीब थी। इन महिलाओं में Graham Pollock, Nilla Cram Cook, Madeline Slade, जिन्हें मीराबेन के नाम से भी जाना जाता है, मार्गरेट स्पीगल, सोंजा स्केल्सिन और ईस्टर फेयरिंग, जो भारतीय महिलाएं हैं उनके करीब आई। उनमें श्रीमती प्रभावती देवी, जयप्रकाश नारायण जी की पत्नी कंचन शाह, प्रेमाबेन कंटक, सुशीला नैयर, उनके पोते जयसुखलाल गांधी की पत्नी मनु गांधी, आभा गांधी, Sarla Devi Chaudhrani. इसी Sarla Devi Chaudhrani के साथ गांधी जी दो साल तक रहे और गांधी जी ने खुद माना कि सरला के साथ उनके संबंध काम वासना के बेहद करीब थे। इस बात को खुद गांधी जी ने स्वीकार किया कि उन्होंने अपनी काम वासना की विकृति का प्रयोग बहुत सारी महिलाओं के साथ किया, जिनमें से एक उनके पोते कनु रामदास गांधी की 16 वर्षीय पत्नी आभा भी थी। गांधी जी इस विकृति को छिपाने के लिए अजीब बहाना भी बनाया करते थे। वे उस समय कहा करते थे कि नगन मनु के साथ उन्हें नगन सोने से बहुत लाभ हुआ है। इससे उन्हें देश विभाजन, हिंदू मुस्लिम एकता जैसी गंभीर समस्याओं पर विचार करने में मदद मिली। वे कहा करते थे कि मनु के साथ उनकी माँ की तरह सोते हैं और आभा और मनु उनका चलने का सहारा है। स्वाभाविक है इन सब बातों से गांधी जी की तीखी आलोचना होती थी और ब्रह्मचर्य के नाम पर काम वासना की विकृति से उनके करीबी सहयोगी भी नाराज हो गए थे। एक दिन उनके स्टेनोग्राफर आर पी परशुराम ने उन्हें जब नगन मनु के साथ लेटे देखा तो अपना इस्तीफा दे दिया और वे चले गए। ऐसे ही निर्मल कुमार वसु गांधी जी के बड़े करीबी सहयोगी थे और गांधी जी के नोआखली दौरे पर उनके साथ थे। सत्रह दिसंबर की रात थी, ऐसी घटना घटी जिसमें निर्मल कुमार को गांधी जी का कट्टर आलोचक बना दिया। निर्मल कुमार ने हमेशा के लिए गांधी जी को छोड़ दिया और एक पत्र लिखकर गांधी के प्रति नाराजगी जाहिर करते हुए कहा था कि वे अपनी युवा महिला सहयोगियों का जीवन बर्बाद कर रहे हैं। उनका कहना था कि यह बड़े शर्म की बात है कि ऐसे विकृत व्यक्ति के लिए हम महात्मा शब्द का उपयोग कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको ये कार्यक्रम पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। नमस्ते।